metro के बड़े किराए ने दिल्ली वालों की जेब पर डाका डाल दिया है। मंगलवार से metro से सफर के लिए आपको दस रुपए ज्यादा चुकाने होंगे। हम बता रहे हैं कि अब आपको नए किराए के मुताबिक कितना चुकाना होगा। अगर आप metro से पाँच किलोमीटर से ज्यादा यात्रा करते हैं तो आपको दस रुपए ज्यादा चुकाने होंगे। वहीं अगर आपका सफर दो सेकंड पाँच किलोमीटर का है तो ऐसे में आपको पाँच रुपए ज्यादा चुकाने होंगे। ये है स्मार्ट कार्ड के लिए किराए की अलग दरें हैं। अब ये किराया देना होगा आपको। सोमवार से शनिवार किलोमीटर टोकन लेने पर किराया, स्मार्ट कार्ड से किराया, पीक आवर्स स्मार्ट कार्ड से किराया। सूत्रों ने बताया कि डीएमआरसी बोर्ड की बैठक में दिल्ली सरकार के किराया निर्धारण कमेटी के प्रस्ताव को भी खारिज कर दिया गया। बोर्ड ने कहा कि किराया निर्धारण कमेटी एफएफसी की सिफारिशों में दखल देने या बदलाव करने का बोर्ड के पास कोई कानूनी अधिकार नहीं है। महज पाँच महीने पहले ही metro के किराए में बढ़ोतरी की गई थी। सिर्फ पाँच मिनट बाद में किराए में हुई इस बढ़ोतरी से दिल्लीवासियों की जेब पर काफी ज्यादा असर पड़ेगा। अब जब किराए बढ़ गए हैं तो आपको स्मार्ट कार्ड से किराए का भुगतान करने पर कुछ राहत मिल सकती है। ऐसे में अगर आप सफर करते ही रहते हैं तो आपके लिए स्मार्ट कार्ड लेना बेहतर होगा।